नमस्ते दोस्तों, मैं ASHISH MAURYA। दोस्तों, ये है Sonalika DI 734 थर्ड। ये जो आप DI 730 सेकंड देख रहे हैं तो इसका आगे का शो बदला गया है। ये DI 734 थर्ड है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर को खींच कर लाया गया है। यह ट्रैक्टर चलते चलते अचानक इसका इंजन जाम हो गया। तो इसका इंजन कहाँ से जाम हो गया है, इसी फॉल्ट को आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ मैं पहले आपको इंजन घुमा के दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ हमने सेल्फ खोला हुआ है, तो इसका फ्लाईव्हील बिल्कुल जाम है। ये, ये न नीचे हो रहा है और न ही ऊपर की तरफ घूम रहा है। तो ये आप देख सकते हैं, इसका इंजन बिल्कुल जाम है। यहाँ स्क्रू ड्राइवर की मदद से घुमाने पर इंजन बिल्कुल ही जाम है। तो ये आप देख सकते हैं, इंजन पूरा जाम है। तो आप वीडियो को पूरा देखते रहिए। दोस्तों, इंजन जाम होने के कई वजह हो सकते हैं, जैसे वाल टूट जाए, कनेक्टिंग रॉड का बेयरिंग पकड़ ले और टाइमिंग गियर में टूट कर कुछ फंस जाए और लाइनर टूट कर रिंग फंस जाए। तो ऐसे कई वजह हो सकते हैं। तो यहाँ वाल तो नहीं टूटा है, हेड को खोल रहे हैं। तो यहाँ जल्दी से हेड खोल कर हटा लेते हैं। तो दोस्तों, हेड हटाने के बाद हम यहाँ इंजन को घुमा रहे हैं, लेकिन इंजन नहीं घूम रहा है। जैसे जाम था वैसे ही जाम है, जरा सा भी इंजन नहीं घुमा।
यहाँ दोस्तों जो पिस्टन लगा हुआ है इसमें प्ले भी है, ये पिस्टन हल्का प्ले भी कर रहा है, तो इसका मतलब कि पिस्टन से कोई दिक्कत नहीं है।
तो दोस्तों यहाँ अब हम चैम्बर को खोलेंगे। तो यहाँ हमने चैम्बर को खोल लिया है।
तो दोस्तों यहाँ नीचे हम चेक कर रहे हैं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, अगर कोई कनेक्टिंग बेयरिंग पकड़कर जाम हो जाएगा तो वहाँ का इंजन ऑयल सूख जाएगा, लेकिन यहाँ इंजन ऑयल सभी कनेक्टिंग रॉड पे लगा हुआ है, तो इसलिए पता नहीं चल पा रहा है कि कनेक्टिंग रॉड पकड़ा हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों कनेक्टिंग रॉड खोलने से पहले हम इसके आगे के टाइमिंग कवर को खोलेंगे। तो हम आगे के टाइमिंग कवर को खोल के चेक कर लेंगे। तो यहाँ से हम इसके आगे वाले शो को खोल कर हटा रहे हैं और इस आगे वाले हिस्से को हटाकर आगे कर लेंगे और उसके बाद टाइमिंग कवर को खोलेंगे। टाइमिंग कवर को भी खोल के हम चेक कर लेते हैं। उसके बाद हम इसके पिस्टन को बाहर निकालेंगे। तो यहाँ जल्दी से हम अगला हिस्सा खोल कर आगे कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ हमने टाइमिंग कवर को खोल लिया है। यहाँ जो इसका ये सब गियर लगे हुए हैं बिल्कुल सही है, सभी गियर में प्ले भी है। तो यहाँ टाइमिंग कवर से कोई दिक्कत नहीं है।
तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं अभी भी इसका इंजन नहीं घूम रहा है, ये बिल्कुल जाम है। यहाँ स्क्रू ड्राइवर की मदद से घुमाने से इंजन बिल्कुल जाम है, घूम ही नहीं रहा है। तो दोस्तों फाइनली फॉल्ट पता चल चुका है। तो ये आप देख सकते हैं हमने दो पिस्टन निकाला है और ये पहला पिस्टन अभी लगा हुआ है। तो यहाँ दोनों पिस्टन निकालने के बाद भी इंजन नहीं घूम रहा था, बिल्कुल इंजन जाम है। तो उसके बाद जब हमने इसके कनेक्टिंग कैप को खोला तो यही वाला बैरिंग जो है कि पकड़ा हुआ था। तो ये आप देख सकते हैं ये इसका कनेक्टिंग कैप है और यहाँ ये जो क्रेंक में बेरिंग लगा हुआ है, ये बेरिंग क्रेंक के साथ चिपक चुका है, दोनों बेरिंग बिल्कुल चिपक गया है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ ये जो बेरिंग है बिल्कुल चिपका हुआ है। यहाँ, यहाँ आपको दिख रहा होगा ये बेरिंग बिल्कुल क्रेंक के साथ चिपक गया है। अब यहाँ जब हम इसको नीचे से घुमा रहे हैं तो यहाँ जब हम इसको ऐसे घुमाएं, घुमाएंगे तो ये देखिए घूम गया। तो मेन फॉल्ट इसी जगह से था। ये जो एक नंबर का कनेक्टिंग रॉड था इसका बेरिंग घूमकर जाम हो गया है। अब दोस्तों इसको हम घुमा के पिस्टन को पहले निकाल लेते हैं। यही वाला जो बेरिंग है क्रेंक में पकड़ लिया है। अब इंजन को घुमा के हम पिस्टन को टॉप पे करके पिस्टन को बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि आखिर इसका बेरिंग किस वजह से पकड़ लिया, जाम हो गया क्रेंक में। तो यहाँ इंजन को हम घुमा रहे हैं, जब पिस्टन टॉप पे हो जाएगा तो इसके पिस्टन को बाहर निकाल लेंगे। तो अब ये बहुत ही आसानी से ये घूम जा रहा है, अब घुमाने में कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पिस्टन टॉप पर हो जाने के बाद ऐसे हम पिस्टन को बाहर निकाल लेंगे। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये वाला बेरिंग बिल्कुल पकड़ चुका है, इसी वजह से इंजन जाम हुआ था।
तो हमने पहला बेरिंग निकाल दिया है, अब दूसरे बेरिंग को निकाल रहे हैं।
तो ये आप देख सकते हैं कितना जाम था, इसे चोट देकर निकालना पड़ा। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं जो जहाँ से ऑयल आता है वही जगह ये जाके बेरिंग पकड़ लिया था, जिसकी वजह से यहाँ ऑयल नहीं आया और ये बेरिंग पूरी तरीके से क्रेंक में चिपक गया, जिसके वजह से इंजन जाम हो गया। तो ये आप देख सकते हैं यही कनेक्टिंग बेरिंग है जो कि जाम हो गया था।
ये अभी स्टैंडर्ड बैरिंग है।
दोस्तों, इस बेयरिंग के जाम होने का मेन वजह यह है कि इसका इंजन ऑयल बहुत ही ख़राब हो गया था। इसमें इंजन ऑयल पूरा भरा हुआ था, लेकिन ऑयल पुराना होने की वजह से कोई कचरा फंस गया होगा, इसलिए बेयरिंग जाम हो गया।
दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं इसका ये जो क्रेंक है, इसमें बेरिंग का जो सिल्वर होता है पूरा इसमें चिपक गया है। तो अब क्या करना है, अब इसके इंजन को खोलना होगा, इस क्रेंक को टर्न करवाना होगा। ये आप देख सकते हैं इसके क्रेंक में पूरा ये सिल्वर वाला जो है चिपक गया है। ये आसानी से नहीं साफ होगा, इसके लिए अब पूरा इंजन खोलना होगा और क्रेंक टर्न करवाना होगा। तो ये आप देख सकते हैं जहाँ से ऑयल आता है उसी जगह ये चिपक गया था। अब यहाँ आप देख सकते हैं इंजन बिल्कुल फ्री घूम रहा है। ये आप देख सकते हैं इंजन बिल्कुल फ्री घूम रहा है। अब मेन वजह इसके एक नंबर कनेक्टिंग का बेरिंग ही जाम हो गया था।
दोस्तों, अब मैं आपको पार्ट टू में इसके ओवरहालिंग का वीडियो दिखाऊंगा, तो आप पार्ट टू को ज़रूर वॉच करिएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.